इरान ने 48 घंटे का युद्ध लड़ने की पूरी तयारी कर लिए 48 घंटे में इरान 200 मिसाइल फायर करना चाहता है 48 घंटे में इरान अब इस रेट को पूरी तरह खत्म करना चाहता है इरान ने इस युद्ध के लिए एक बड़ी तयारी की है इस तैयारी का वीडियो जब से इसराइल पहुचा है तब से नेतन याहू के सभी कमांडर बैक फूट पर नज़र आ रहा है इरान ने वैसला कर दिया है इरान ने ताकत की नुमाई शुरू कर दी है इरान ने ऐसी फायर पावर देखानी शुरू कर दी है जिसकी जद में जो आएगा वो मिटा दिया जाएगा इरान बताना चाहता है कि इसराइल से वो ततकर लेने के लिए तयार है लेकिन क्या वाकई ऐसा है कि इरान अब इसराइल से युद्ध करना चाहता है क्योंकि घाजा से युद्ध निकल कर बाहर फैला तो खत्रा तीसरे विश्व युद्ध का जटाया जा रहा है जिसकी आग में पूरी दुनिया जलेगी इरान पर इस स्वक्त पूरी दुनिया की नजर है इसरेल से लेकर ब्रिटन और रूस से लेकर अमेरिका तक सब इरान के इस फायर पावर पर नजर गड़ाए बैठे हैं क्योंकि इन धमाकों, इन रॉकेंट्स और इन टैंकों के टार्केट पर इस स्वक्त दो देश है पहला है इसरेल और दूसरा है उसकी मदद करने वाला अमेरिका इन दोनों देशों से दुश्मनी की सबसे नई वज़ा इस वक्त गाजा है और वहाँ हो रही बंबारी घाजा में इसरेल की बंबारी की वज़े से आथ हजार से जादा लोग मारे जा चुके हैं कबरिस्तान नहीं बचे हैं लोगों को एक साथ दफनाया जा रहा है घाजा की हजारों इमारतें इसरेल के बंब से तबाह हो चुकी हैं घाजा में 21,000 से जादा लोग कायल हैं और घाजा का हर अस्पताल इस वक्त बुरी तरह जख्मी लोगों के इलाज में जुटा हुआ है इन्हीं तस्वीरों की वज़े से इस वक्त पूरे पश्यमेशिया में गुस्सा है और इसरेल को बहुत बड़ी वानिंग भी दे दी गई है तुर्की ने कहा है कि इसरेल घाजा पर बंबारी वाला पागल पंद करे अमेरिका के बिना इसरेल की सेनात तीन दे दिन में ढह जाएगी साथी अरब ने कह धिया है कि इसरेल घाजा में गुस्ने की कोशिश ना करे इसका अंजाम बहुट बुरा होगे इरान की तरफ से सबसे सक्ट बात कही गई है राश्चोपती रईसी ने अलान कर दिया है कि इस्राइल की हुकूमत गिरने वाली है कुल मिलाकर एक बात साफ है कि इस्राइल घाजा पर नौन स्टॉप बंबारी की वज़े से पूरे पश्ची मेशिया में घिर चुका है इरान और सौधी अरव की तरफ से तल्ख बातों के बाद अब तुर्की भी इस्राइल के खिलाफ उतर चुका है सवाल है कि क्या ये तीनों देश इस्राइल के खिलाफ एक्शन को लेकर वाकई गंबीर है या फिर ये सिर्फ एक गीदर भब की है इरान ने इसराइल और अमेरिका दोनों को डराने के लिए बहुत बड़ा युद्ध भ्यास किया है इस युद्ध भ्यास में इरान की सेना ने 200 हेलिकॉप्टर का इस्तिमाल किया है इरान की IRGC यानि Islamic Revolutionary Guards Corps के कमांडों ने इस फाहान के पास अपनी पूरी ताकत दिखाई है इतने हेलिकॉप्टर एक साथ लॉंच करने का मतलब युद्ध ही होता है इसमें इरान के कोब्रा हेलिकॉप्टर भी शामिल हुए यानि मैसेज साफ है इरान बताना चाहता है कि अपनी तरफ बढ़ती सेनाओं के खिलाफ कमांडों आउपरेशन चुरू करेगा दो सो हेलिकॉप्टर के साथ एरान अपनी क्विप्ट रियाक्शन पोर्स का प्रदर्शन कर रहा है क्योंकि अब नए जमाने की युद्ध में तेजी से होई कार्यवाई ही निरणायक साबित होती है एक बड़ी कमांडो टीम को कैसे दुश्मन के इलाके में उतारना है ये भी दिखाया गया अमेरिका में बने C-130 हर्कुलिस विमान के जरिये कमांडों को कैसे दुश्मन के इलाके में भीजना है इसकी भी तैयारी दिखाई गई लेकिन सबसे खतरनाग मैसेच इरान की ड्रोन पावर है योक्रेन में शाहिद ड्रोन की कयामत वाली कार्रिवाई के बाद अब इरान कॉमबैट ड्रोन में सुपर पावर बन चुका है ड्रोन से मिसाइल कैसे फायर करनी है दुश्मन पर कैसे पिन पॉइंट अटेक करना है ये भी इरान के इस युद्धा भ्यास में दिखाया गया इसके बाद बारी आई है टेक्टिकल मिसाइल यानि छोटी दूरी पर दुश्मन की टुकड़े पर कैसे सथी खमला करके हाहाकार मचाना है इरान इसका भी एक्सपर्ट बन चुका है ये सब भथियारों को इसरैल के बॉर्डर तक ले जाना इरान के लिए आसान नहीं लेक का मतलब युद्ध होगा और तब उसे रोकने वाली कोई ताकत नहीं बचेगी इरान के तेवर देखकर नेतन्याहू की दरब से एक ऐसा बयान आया है जिसकी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है नेतन्याहू ने कहा है कि साथ अक्टूबर को हुए हमास के हमले के बीचे एरान है इस पारे में वो पुखता तोर पर नहीं कह सकते देख जब तो एक तरह से नेतन्याहू ने एरान को क्लीन चिट दे दिए एरान तומכת बचमास पर एक कि तक्सिवाश के पारे में थाथ पर एक्दिवाश के पर एक तक्सिवाश एक्थ हमास पा मारान, היא मמאמנת, היא मेरגנת, היא मनכה, היא मद्रीगा अजरान, אני לא יכול להגיד לך בהכרח שבפועलה הספציפית הזאת, ברגע הספציפית הזה הם היו שותפים למיקרוטכנון אבל זה שהם מגבים את מכונת המלחמה של החמאס सवाल ये भी हुटता है कि एरान से युद्ध को लेकर क्या इसराइल बैक फुट परा चुका है और वो एरान से ये भी कहना चाहता है कि वो भी घासा से दूर रहे और अब इरान भी अपनी जनता को खुश्ट करने के लिए इसराइल के खिलाब सिर्फ बैयान बाजी पर फोकस कर रहा है साथ में वो युद्धा भ्यास के वीडियो भी जारी करके बताना चाहता है कि All Is Well ऐसे में सवाल है कि जब इरान के लिए ये हत्यार इसराइल की बॉर्डर तक पहुँचाना आसान नहीं तो फिर घासा को कौन बचाएगा क्या घासा को खुद को बचाना होगा क्या घासा के लिए युद्ध की धमकी वाले बायान सिर्फ और सिर्फ दिखावा है ये सवाल इसलिए क्योंकि इसराइल की सेना ने रात के दोरान चलाए गए ऑपरेशन के दोरान घासा में कार्रवाई की है हलाकि उसे शुरुवाती छट्पों के बाद समझ में आ गया कि घासा में टिक कर ऑपरेशन करना उसके लिए असान नहीं होगा ये घासा की तरफ बढ़ती इसरेल के सैन ये काफिले का वीडियो है जो 7 अक्टूबर का बताया जा रहा है तब हमास की एक एंटी टैंक मिसाइल ने इसरेल की पैंथर बखतर बंद गाड़ी को टार्गेट किया था इस धमाकी का क्या असर हुआ इसकी रिपोर्ट नहीं मिली लेकिन पैंथर बखतर बंद गाड़ी में 12 से 14 सैनिक सबार किये जाते है गाजा में बंबारी के बीच एक बड़ा होट स्पॉर्ट इसरेल और लेबनन का बॉर्डर बनता हुआ नजरा है लेकिन अब उत्तरी इसरेल की तरफ लेबनन बॉर्डर पर हिजबुल्ला के हमलों में भी नई धार देखने को मिल रही है अपने 40 से जादा लड़ापों को गोने के बाद हिजबुल्ला ने इसरेल की पूस्ट पर एंटी टैंक मिसाइल से हमला तो किया लेकिन अब तक वो इसरेली फोज का कुछ खास नहीं बिगाड़ पाया है इसलिए सवाल यहां भी उठता है कि क्या गाजब पर इसरेल के ग्राउंड ओपरेशन को लेकर हिजबुल्ला के तीवर भी ठंडे पड़ गए है इन सब कयासों और सवालों के बीच हिजबुल्ला ने एक बहुत ही छोटा सा वीडियो जारी किया है जिसमें हिजबुल्ला के महासचे वो हसन नसरुल्ला को जाते हुए पीछे से दिखाया गया है सामने हिजबुल्ला का जंडा लगा है इस 12 सेकंड के वीडियो को फिर देखिए क्योंकि कहा जा रहा है कि हस्बॉल्ला ने इस वीडियो के जरीए इस रेल पर बड़े हमले की तरफ इशारा कर दिया है इरान भी अपनी तयारी पूरी रखना चाहता है इरान ने युद्धा भ्यास में अपने तोप खाने की ताकत भी दिखाई है ये है इरान की चलती फिरती तोप नाम है राद टूप इरान की ये तोप 155 मिली मीटर का गोला फायर करती है देखिए कैसे टार्गेट को लेकर तयारी की गए और फिर जब इस तोप ने गोला दागा तो वो कितनी सठीक जगा जाकर खिरा इरान की ये तस्वीरें इसरैल को डराने के लिए है चौके घाजा में बड़ी तबाही हो रही है घाजा में इसरैल के बंप फट रहे है उत्तरी घाजा का कोई महला कोई गली बाकी बची नहीं जो इसरैल के धमाके से कुची ना हो घाजा ने इतनी लाशें पहले भी देखी लेकिन इस पार तबाही का मनजर और ज़्यादा खदरनाक नजर आ रहा है पूरे घाजा में इस स्वक्त बारूद फैला हुआ है पूरे घाजा में इस स्वक्त बारूद की भू आ रही है यहां की आबो हवा में बारूद भुल चुका है इस्रेल का दावा है कि उसकी अपोर्स घाजा पर रोल तीन सौ से ज़ादा स्ट्राइक कर रही है लेकिन घाजा से धूर दुनिया में दो जगए इस युद्ध को कंट्रोल करने के लिए दो वाच टावर तयार हो चुके हैं एक है भूमत धिसागर जहाँ अमेरिका ने समुत्री बेड़े तयार कर दिये हैं तो दूसरा है वारस के खाडे जहां चीन ने अपने छे जंगी जहाज तैनात कर दिये हैं एक तरफ अमेरिका इस्रेयल को बचाने पहुँच गया है तो दूसरी तरफ चीन की तैनाती बताती है कि उसने एरान को सुरक्षित रखने के लिए अपने मसल पावर दिखाने शुरू करती है चीन की नौसेना अभी तक दक्षिन चीन सागव में अपनी ताकत दिखाती आई है लेकिन इस बार पारस के खाड़ी में चीन के छे जंगी जहाजों का पहुँचना बताता है कि घाजा और फिलस्तीन का युद्धव दुन्या की सबसे बड़ी तकतर में बदल सकता है चीन की मौजूद्धी भी इरान का होसला बढ़ा रही है फिलहाग हर जगे इरान के ऐसे ही वीडियो की चर्चा हो रही है और सब ये जानना चाहते हैं कि इरान अभ घाजा पर बंबारी को लेकर इसरैल के खिलाफ क्या कर सकता है सबसे बड़ी बात समझने वाली ये है कि इरान नहीं चाहेगा कि ये युद्ध उसकी जमीन तब पहुचे और ज्यादा से ज्यादा एक्शन है गुल्ला की तरफ से हो लेकिन फिर भी उसने अपनी तयारी पूरी कर ली है क्योंकि इसरैल पर इरान का हमला हुआ तो उसे रौंदने के लिए अमेरिका की 46,000 सेना पहले से ही खाड़ी देशों में मौझूद है